आपके अपने यूट्यूब चैनल में। ठीक है, आज आज आपको मैं बताने वाला हूँ SSC JE syllabus, जो कि एक जेई का जो सिलेबस होता है, एग्ज़ाम होता है, उसका क्या क्या सिलेबस होता है, इसमें क्या क्या आता है, जैसे आपको पूरा इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। आपको क्या करना है देख सकते हैं सबसे पहले कि स्कीम एग्जामिनेशन, यानी स्कीम जो एग्जामिनेशन की स्कीम है वो क्या क्या है कि डायरेक्टली आप देख सकते हैं इसमें दो पेपर होते हैं। तो इसमें देख सकते हैं पहले इन्फॉर्मेशन क्या है कि the examination will consist of the two papers. देख सकते हैं यहाँ पर दो पेपर होते हैं। ये पार्ट वन, पार्ट वन एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, ठीक है, और पार्ट सेकंड डिस्क्रिप्टिव टाइप है, details of these paper are as follow, ठीक है। इसमें नीचे दी गई है information. Paper first, paper first में क्या क्या आता है, जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है, जो कंप्यूटर पर होता है, इसमें क्या क्या होता है कि आप देख सकते हैं फर्स्ट में जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, पहला इसमें ऑप्शन आता है कि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, जो पचास नंबर का होता है, ठीक है। आप इसमें से नंबर पचास में पचास भी ला सकते हैं। तो ये इसका टाइम कितना होता है, ओनली दो घंटे, यानी टू आवर्स। इसके बाद इसमें सेकंड नंबर पर जो कि कंप्यूटर बेस में आता है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस में दो घंटे चालीस मिनट मिलती हैं आपको, ठीक है। इसमें आपको पचास नंबर का होता है, तो आपको इसमें पचास में पचास लाने होंगे। इसके बाद आपको पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, ठीक है, जो थर्ड नंबर का पार्ट है पार्ट ए, यहाँ से देख सकते हैं आप, part A, part B, part C. तो इसमें जनरल इंजीनियरिंग सिविल स्ट्रक्चरल इसका एक सिलेबस होता है, वो आपको पढ़ना होगा। और जनरल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल वाली, ठीक है, वो सिविल वाली है और ये इलेक्ट्रिकल। इसके बाद जनरल इंजीनियरिंग जो बेसिक होता है इसकी मैकेनिकल इंजीनियरिंग की। इसके बाद आप देख सकते हैं कि पेपर सेकंड आता है। पेपर सेकंड में मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा पूरा फुल, तो यहाँ पर पहले आपको इतना देख लेना है। तो इसके बाद आप देख सकते हैं कि पेपर सेकंड में क्या क्या आता है कि जो रिटन एग्जामिनेशन होता है वो तो कंप्यूटर में होता है फर्स्ट वाला, लेकिन ये रिटन में होता है, यानी हाथों से लिखना पड़ता है। तो पार्ट ए में, पार्ट ए में आप देख सकते हैं जनरल इंजीनियरिंग, जो जनरल इंजीनियरिंग ये दो घंटे का होता है। और इसमें पार्ट बी, जो पार्ट बी है इसमें जनरल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल, ठीक है, जो कि आपको तीन सौ नंबर का होता है। तीनों पेपर होंगे तो आपके तीन सौ नंबर के होते हैं, जो कि सौ सौ नंबर के होते हैं। इसका टाइम ऊपर वालों के लिए दो घंटे का है, लेकिन नीचे वालों के लिए जो नीचे दिए गए हैं डाउन में, उनके लिए दो घंटे चालीस मिनट है। तो चलते हैं डिटेल में। इसमें डिटेल में आप देख सकते हैं जो मैंने ऊपर बताया था इसमें वही लिखा हुआ है। यहाँ पर आप दे इसमें पढ़ सकते हैं आसानी से, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद डायरेक्टली हम चलते हैं आगे। इसमें जो, जो मार्किंग भी होती है, नेगेटिव मार्किंग जीरो, मतलब एक बटे चार, एक बटे चार की नेगेटिव मार्किंग होती है। अगर आप चार क्वेश्चन को गलत कर देते हैं तो आपका एक सही क्वेश्चन कट जाता है, उसके नंबर काट लिए जाते हैं आपके। इसमें आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर इसके बाद इंडिकेटिव सिलेबस, इसमें इंडिकेटिव है the standard of the questions in engineering subject will be approximately of the level of diploma engineering. जो आप डिप्लोमा में करते हैं ना, civil, electrical, mechanical, all question will be set in S S I unit, मतलब सिस्टम यूनिट, ठीक है। यानी जो एस आई होता है unit, the details of syllabus are given below, नीचे दिया गया है। यहाँ से पार्ट वन यानी जो पेपर फर्स्ट है उसमें क्या है कि पहला जो मैंने बताया था वहाँ कि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, तो इसमें क्या क्या आता है कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आता है कि वर्बल और नॉन वर्बल टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, और टेस्ट मैंने इंक्लूड क्वेश्चन और analogies, similarities, differences, space virtualisation, ठीक है, visualisation, problem solving, analyse, judgement, इसमें इस प्रकार के आते हैं। इसके बाद इसमें और भी आते हैं डिसीजन मेकिंग और visual memory, discrimination, observation, relationship, concept, arithmetical, इसमें रीजनिंग, रिलेशनशिप जैसे व्यवहार इसमें आता है, verbal and figure classification, arithmetical number series आदि, ठीक है। It is the test also include questions design to test the candidates ability to deal with abstract ideas and symbols and the relationship arithmetic computation, ठीक है। इसमें जो कंप्यूटर रिलेटेड होते हैं क्वेश्चंस वो इसमें डील के वगैरह कैंडिडेट से रिलेटेड सभी इसमें रिलेशनशिप अर्थमेटिकल मतलब गणनात्मक, इसमें सभी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद general awareness, general awareness, general awareness में क्या क्या आता है आप यहाँ से देख सकते हैं कि मैं जो मोस्ट होगा वही करेक्ट कर देता हूँ, मैं वहाँ पर टिक करूँगा, ठीक है। इसमें आप पढ़ लें, पढ़ने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कुछ हिस्ट्री, हिस्ट्री मिल जाती है, culture, geography, economic sense, general polity जो कि आप जानते ही होंगे, सामाजिक, साइंटिफिक रिसर्च, और ETC, ठीक है। इसके बाद जो पार्ट ए, इसमें पार्ट ए आता है। पार्ट ए में देख सकते हैं आप सिविल इंजीनियरिंग जो बेसिक होता है उसके बारे में बताया गया कि पार्ट ए में क्या आता है कि बिल्डिंग मटेरियल्स क्या क्या होते हैं ये पता होना चाहिए, estimating, costing, visualisation, surveying, soil mechanics, hydraulics, ठीक है, इरेमे engineering, transformation engineering, environmental engineering, ठीक है। स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में क्या क्या आता है, स्ट्रक्चर किस प्रकार का होता है, concert, RCC design, steel design, इसमें सभी प्रकार के जो क्वेश्चंस होते हैं जो मैंने बताया उसी प्रकार से इसमें क्वेश्चंस आते हैं। इसके बाद आप, आपके सामने आता है पार्ट बी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। इसमें बेसिक कॉन्सेप्ट आता है सर्किट लॉ, जो कि स्विच का जो नियम होते हैं वो आते हैं। फिर magnet circuit, AC fundamentals, measurement and measuring. इसके बाद electrical mechanics, fract fract fractional kilowatt meter, motors, motor के बारे में, इसके बाद मोटर्स आते हैं, यूटिलाइजेशन और सिंक्रोनस। इसके बाद पार्ट सी आता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में क्या क्या आता है कि आप थ्योरी ऑफ मैकेनिक्स, मैकेनिक्स के बारे में आता है। जैसे मैकेनिकल आपने इंजीनियरिंग अगर डिप्लोमा पढ़ी होगी तो वहाँ से कुछ क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर दे सकते हैं, मैं कुछ टिक कर देता हूँ, जैसे फ्लो रेट, ठीक है, फ्लो रेट, बेसिक प्रिंसिपल्स, जो कुछ सिद्धांत होते हैं, हाइड्रोलिक भी आता है इसमें, और turbines, configural pumps and steel. Part second, अब जिसका जो हैंड रिटन है, ठीक है, जो हाथ से लिखने वाला जो दूसरा पेपर है, इसमें क्या है कि आप सिविल इंजीनियरिंग का पहले आता है, तो इसमें जो फिजिकल है, केमिकल्स, जो बिल्डिंग मटेरियल्स होता है वो सभी आते हैं इसमें। एस्टिमेटिंग, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन भी आती है इसमें, RCC work, shuttering, timber work, painting, flooring, plastering, bonding, bill brick, सभी प्रकार के आते हैं इसमें क्वेश्चंस। इनको आपको पूरा ज्ञान होना चाहिए तभी आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसके बाद सर्वेइंग, जैसे सर्वेइंग आपने देखा होगा कि आईआईटी जो वो सॉरी आईटीआई करते हैं उनमें सर्वेयर होता है जो कि उसकी जांच पड़ताल करता है। उसी प्रकार से अगर आपने आईआईटी किया, वो सॉरी आईटीआई किया हो तो वहाँ से आप डायरेक्टली ये क्वेश्चन आपको आसानी से मिल जाएंगे और वहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हैं, जो कि एक सर्वेयर ट्रेड होता है आईटीआई में, वहाँ से आप कर सकते हैं। सॉइल मैकेनिक, सॉइल में होता है इसमें, सॉइल मैकेनिक से रिलेटेड इसमें क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि क्विक सैंड है और लेबोरेटरी के बारे में कई प्रकार से इसमें क्वेश्चन आते रहते हैं।
इसके बाद हाइड्रोलिक्स, जो आपने हाइड्रोलिक्स पढ़ा होगा कि जो से फ्रॉड प्रॉपर्टीज़, हाइड्रो इसमें से मेजरमेंट, इसमें माप जो माप का फ्लो वगैरह उसमें होता है। सभी के बाद इसमें ट्रांसफॉर्मेशन इंजीनियरिंग, ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, पोटेशन। इसके बाद इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, फिर स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग, फिर कंक्रीट, ठीक है, कंक्रीट टेक्नोलॉजी। यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है कंक्रीट है, property advantage and uses of concrete, ठीक है, कंक्रीट सीमेंट, जैसे बिल्डिंग मटेरियल जब लगता है तो उसमें कंक्रीट एक टेक्नोलॉजी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद R C C design, R C C design में क्या होता है कि shear and strength, bond strength, design of singly and double reinforced beams. इसके बाद इसके बाद आता है steel design, steel columns, beams, roof, trusses, plate, girder. जैसे आपने देखा होगा कि रूफ यानी छत पर, छत पर कुछ स्टील की लगाई जाती है, ठीक है, जो बिल्डिंग बनाई जाती है उसके ऊपर छत पे लगाया जाता है स्टील का। इसको डिजाइन करना है। इसका पार्ट भी आता है, ठीक है। पार्ट बी में क्या है कि बेसिक कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का, फिर सर्किट लॉ आते हैं, सर्किट मैग्नेट सर्किट, इसके अंदर जो आप पढ़ लें इसको एसी फंडामेंटल, फिर मेजर एंड मेजरिंग वो सॉरी इंस्ट्रूमेंट्स, फिर इलेक्ट्रिकल मैकेनिक्स, फिर सिंक्रोनिक्स सिंक्रोनस मैकेनिक्स। इसके बाद जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, आप देखना चाहेंगे फुल में कर देता हूँ मैं, यहाँ से आप देख लें। इसके बाद कॉस्टिंग, कॉस्टिंग एस्टिमेट है और लाइटिंग स्कीम, इसमें लाइट भी लगाना होता है और इसमें लाइट लगाने के बारे में आपको पता होना चाहिए जो सर्किट लॉ होते हैं। इसके बाद आपको आता है पार्ट सी मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जो आता है आप देख सकते हैं थ्योरी ऑफ मैकेनिक्स, सॉरी यहाँ से थ्योरी ऑफ मैकेनिक्स और मैकेनिकल डिजाइन। इसके बाद इंजीनियरिंग मैकेनिक्स स्ट्रेंथ और मटेरियल्स, इसके मटेरियल्स में, इसके बाद थर्मल इंजीनियरिंग, ये फर्स्ट लॉ थर्मोडायनेमिक्स, फिर सेकंड लॉ थर्मोडायनेमिक्स का, और air standard cycles for IC engines, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट जो इंजन्स होते हैं। फिर रैंकिंग, रैंकिंग के बाद में इसमें फ्लूइड, फ्लूइड भी आता है इसमें, इसमें फ्लूइड भी आता है, fluid mechanics and machinery, properties classification fluid, fluid का, और फ्लूइड का स्टेटिक्स भी चाहिए, मेजरमेंट फ्लूइड, फिर फ्लूइड काइनेमेटिक्स। इसके बाद डायनामिक्स ऑफ आइडियल फ्लूइड्स ये दे सकते हैं। इस इसके बाद आप दे सकते हैं कि measurement of flow rate basic principle, जैसे कि वेंटूमीटर, पायलट ट्यूब और और ऑरिड मीटर। फिर इसके बाद आप देखेंगे हाइड्रोलिक ट्यूबनेस, फिर सेंट्रीफ्यूगल पंप्स, फिर इसके बाद आपको क्लासिफिकेशन ऑफ स्टील, यानी स्टील के बारे में ही आपको बताना पड़ता है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर फिर इसके बाद एडमिशन ऑफ एग्जामिनेशन, ठीक है, एग्जामिनेशन होने के बाद यहाँ पर कि डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं जो लिखा हुआ है H T T P S S C dot N I C, यानी नेशनल इंटरफेस कार्ड। इस पर आपके जाके आप इसके बारे में जान सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और, और भी सिलेबस पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर, जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो एग्जाम रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, सभी प्रकार की शिक्षा यानी एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो डायरेक्टली हमारे चैनल पर कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम पूरी सॉल्व करूंगा। तो ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो।